इंडिया गठबंधन की उलगुलान न्याय महारैली को लेकर जेएमएम सांसद महुआ मांझी और शिवसेना यूबीटी नेता प्रियंका चतुर्वेदी, साथ ही केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने क्या कुछ कहा, चलिए आपको सुनवाते हैं।
ये बहुत बड़ी रैली है और मुझे नहीं लगता कि Jharkhand में इतनी बड़ी रैली कभी हुई होगी और स्वतः लोग आ रहे हैं इस महारैली में, क्योंकि यहाँ पे चूंकि माननीय हेमंत सोरेन जी की बात है और जनता उनके लिए उमड़ पड़ रही है और इंडिया गठबंधन एक साथ है, तो इस रैली की सफलता का हमें पूरा विश्वास है और सभी लोगों को जो माननीय हेमंत सोरेन जी के साथ है, जो अन्याय के खिलाफ है, वो आज इस रैली में आपको दिखेंगे। पूरे देश भर के तमाम नेता आ रहे हैं और Jharkhand झुकेगा नहीं, इंडिया रुकेगा नहीं।
स्वार्थी समूह का ये चुनावी गठबंधन के दृष्टि से चुनाव में हम लाभ कैसे ले सकते हैं, निजी लाभ के दृष्टि से ये सारी चीजें की जा रही है और इसका कोई असर आम आदमी में नहीं होने वाला। आम आदमी राष्ट्रभक्ति, देशभक्ति और अपने अपने अपनों के लिए ऐसा सोचे जो स्वतः राष्ट्रभक्ति हो, इस मानसिकता के साथ काम कर रहा है।
मैसेज बस यही है कि ये तानाशाही के खिलाफ हम ये लड़ाई लड़ेंगे। जिस तरीके से जनप्रतिनिधि चुनकर आए हेमंत सोरेन जी हों, अरविंद केजरीवाल जी हों, उन पे ईडी, आईटी, सीबीआई इन सब तरीके की जांच लगाकर उनको जेल में डालने का काम किया है। निर्दोष लोगों को जेल में डाल रहे हैं क्योंकि जस्ट उनकी गुनाह क्या है, वो इस केंद्र सरकार की तानाशाही के खिलाफ लड़ रहे हैं। तानाशाही, बढ़ती हुई तानाशाही हो, बढ़ती महंगाई हो, बढ़ती बेरोजगारी हो, महिलाओं के खिलाफ अत्याचार हो, ये सारे मुद्दे हमारे लिए बड़े मुद्दे रहेंगे और हम जनता के बीच उसको लेकर जा रहे हैं। और अगर आपने फेज़ वन का चुनाव देखा होगा तो उसी से आपको स्पष्ट हो गया होगा कि अब ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का एज अ प्रधानमंत्री आखिरी चुनाव है।
और विस्तार से जानकारी के साथ मेरे सहयोगी मधुकर हमारे साथ जुड़ गए हैं। मधुकर, देखिए इंडिया गठबंधन की बड़ी तस्वीर आज रांची में देखी जा सकेगी। इस वक्त वहां पर कौन-कौन पहुंच चुका है रांची में, किस तरह की अपडेट सामने निकल कर आ रही है?
देखिए, ये जो रैली हो रही है, इस रैली के बारे में जो तीन बयान आपने सुनाए, हमारे दर्शकों ने वो तीन बयान सुने, उन तीन बयानों से राजनीतिक हालत तो साफ हो रही है कि कौन क्या इसके इस रैली के बारे में सोचता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन हम लोग जब यहाँ ज़मीनी हकीकत देखते हैं, इन तीनों बयानों में से दो बातें जो है वो बड़ी महत्वपूर्ण है, जिसका विश्लेषण जरूरी है।
जी।
पहली बात जो महुआ मांझी ने कही कि स्वतः लोग आ रहे हैं, तो ऐसी बात नहीं है कि स्वतः लोग आ रहे हैं।
हम्म।
तमाम विधायकों को ये जिम्मेदारी दी गई है। कांग्रेस ने, Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने अपने विधायकों को कहीं ना कहीं ये जिसको कहते हैं कि प्रतिष्ठा का विषय बना करके कहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाने की जिम्मेदारी उन लोगों को सौंपी गई है।
हम्म।
दूसरी बात जो प्रियंका चतुर्वेदी जी ने कही कि निर्दोष लोगों को फंसाया जा रहा है, तो इस बात पर जिस तरह से हेमंत सोरेन के मामले में तो यहाँ कहा जा सकता है कि हेमंत सोरेन के जिस तरह के चैट्स आए हैं, जिस तरह से तमाम सबूत उनके खिलाफ हैं, अदालत में ईडी ने सबूत दिया हुआ है, अदालत ने इसी आधार पर बार-बार उनके जमानत की अर्जी पर सुनवाई करने से या फिर कोई फैसला लेने से इनकार कर दिया है।
हम्म।
ये तमाम बातें इन दोनों नेत्रियों के बयान का कहीं ना कहीं खंडन करती हैं।
हम्म।
दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन के तमाम लोग जो आने वाले हैं, चाहे वो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला हों, राहुल गांधी हों, तमाम लोग, कुछ लोग आ गए हैं, कुछ लोगों के आने का सिलसिला भी जारी है।
जी।
टीएमसी के भी एक प्रतिनिधि जो है वो आ रहे हैं, सुनीता केजरीवाल का को रैली स्थल पर पहुंचना है।
हम्म।
तो तमाम लोग जो हैं वो अब अपनी मजबूती दिखाने के लिए अब दो से ढाई बजे तक जो है वो मंच पर मौजूद रहेंगे।
हम्म।
और ये जो बगल में ही प्रभात तारा मैदान है, लगभग काफ़ी बड़ा मैदान माना जाता है, और ये मैदान जो है वो ऐतिहासिक रूप से कई राजनीतिक रैलियों का गवाह रहा है।
हम्म।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की भी पहली जो रैली हुई थी उसमें यहाँ खचाखच खचाखच भीड़ भरी हुई भरी हुई थी।
जी मधुकर।
अब ये देखना होगा इसमें कि कल्पना सोरेन को स्थापित करने का जो ये मामला है, कल्पना सोरेन को स्थापित करने की जो ये कोशिश है, आखिर ये कोशिश कितनी रंग लाती है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
क्योंकि जो तमाम पोस्टरों का आपने जिक्र किया, लेकिन एक पोस्टर का जिक्र आप भूल गई।
हम्म। हाँ।
एक पोस्टर Ranchi में ऐसा भी है जिसमें गुरुजी की गुरुजी की तस्वीर सिक्के भर की है और कल्पना सोरेन की तस्वीर 12 से 15 फीट की है।
हम्म। हम्म।
तो जो Jharkhand मुक्ति,
ये बहुत अहम बात बोली आपने मधुकर जी, बिल्कुल अहम बात बोली मधुकर। अच्छा मधुकर, हम ये भी आपसे समझना चाहेंगे, देखिए 28 विपक्षी दल वहां पर पहुंचने वाले हैं, उनके प्रतिनिधि पहुंचने वाले हैं, इसको लेकर कोई जानकारी आपके पास? क्योंकि ये कहा जा रहा था कि पहले 14 विपक्षी दल पहुंचेंगे, उसके बाद ये संख्या 28 पहुंच जाती है, और उसके बाद सबसे पहले हम आपसे देखिए ये भी समझने की इसके बाद कोशिश करेंगे, उलगुलान जिस जिस बात का हम जिक्र कर रहे थे, बिरसा मुंडा या की तरफ से जल जंगल जमीन को लेकर जो क्रांति की गई थी, जो बड़ी क्रांति उलगुलान, और आखिर विपक्ष ने उलगुलान अपनी इस महारैली को न्याय, उलगुलान न्याय महारैली का नाम क्यों दिया है? क्या आपने विपक्षी नेताओं से उलगुलान की वजह पूछी, क्यों रखा गया इसे नाम?
देखिए स्वाति, सबसे बड़ी बात जो होती है वो होती है स्थानीय स्तर पर जब कोई राजनीतिक इस तरह का कार्यक्रम होता है तो स्थानीय नेता, देखिए ये रैली शुरू हुई थी, मैं बार बार कह रहा हूँ, ये रैली शुरू हुई थी जेएमएम की रैली के रूप में, आज वो इंडिया गठबंधन की रैली हो गई है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
तो ये जो उलगुलान शब्द है, इस उलगुलान शब्द का प्रयोग दरअसल यहाँ पर किया जाना ये अपने आप में सवाल उठाता है, जो विपक्ष या बीजेपी के लोग उठा भी रहे हैं कि आखिर उलगुलान किसके खिलाफ?
जी। हम्म। हम्म।
उलगुलान तो बिरसा मुंडा ने किया था अंग्रेजों के खिलाफ, तो क्या Jharkhand मुक्ति मोर्चा ये कह रहा है कि हम फिर से उन्नीस के पहले पहुंच गए हैं?
हम्म।
और अगर ये कह रहा है तो ये कहां तक तर्कसंगत है?
हम्म।
क्योंकि जिस तरह से तमाम जगहों पर तमाम चुनावों में बीजेपी की जीत हो रही है, ऐसे हालात में पांच राज्यों में भी जो चुनाव हुआ था उसमें इसी तरह का माहौल बन रहा था कि जो बीजेपी जो है वो साफ हो जाएगी, चाहे वो छत्तीसगढ़ हो, मध्य प्रदेश हो, लेकिन तमाम जगहों पर रिकॉर्ड के रिकॉर्ड तोड़ जो जीत जो है वो बीजेपी ने हासिल की।
हाँ। जी। हम्म।
तो अब बीजेपी का ये तर्क है कि ये लोग ऐसे ही हल्ला करते हैं, हम जीत रहे हैं, हम जीत रहे हैं।
हम्म।
अभी प्रियंका चतुर्वेदी की जो बाइट थी उसमें भी उन्होंने कहा कि सौ सीटों पर, लगभग सौ सीटों पर जो चुनाव पहले चरण के हुए हैं उसमें आप लोगों ने देखा, क्या देख लिया?
जी।
क्या उनको ईवीएम के अंदर की बात पता चल गई कि उन्होंने ऐसा क्या देख लिया? दावों की बात राजनीतिक दल करे अच्छा लगता है, वो दावों की बात करने का उनका अधिकार है, लेकिन उनका जो जिस तरह से उनका कॉन्फिडेंस बोल रहा है वो कॉन्फिडेंस तो तभी बोलता है जब ईवीएम के अंदर उन्होंने झांक लिया हो।
हम्म। हाँ।
तो ऐसे हालात में ये सवाल लगातार यहाँ उठ रहे हैं कि इस आखिर इसका नाम इस तरह का क्यों रखा गया, बार बार तानाशाह तानाशाह की बात की जाती है, तो आखिर ऐसी क्या तानाशाही है?
हम्म। जी।
क्या राज्य स्तर पर जो राज्य सरकार चल रही है वो तानाशाही नहीं कर रही है? क्या राज्य सरकार जो है तमाम तरह की मीडिया को जो है केंद्र सरकार को लेके घेरा जाता है, तो क्या राज्य सरकार ने मीडिया को बहुत छूट दे रखा है?
हम्म। जी मधुकर।
जिसका जहां शासन है, जो जहां जिसको उपाय लग रहा है वही दूसरे को दबा रहा है।
हम्म।
राजनीतिक स्थिति आज की तारीख में यही हो गई है। तो ऐसे हालात में जेएमएम को ये कहने का मुंह नहीं है कि तानाशाही चल रही है या सरकार, केंद्र सरकार झूठा आरोप लगा करके, अगर आरोप झूठे हैं तो अदालत को दिखाई देना चाहिए था, क्योंकि फैसला तो अदालत को लेना है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ऐसे हालात में जिन बातों को लेकर ये रैली की जा रही है, आखिर उन बातों का कितना प्रभाव जनता पर पड़ेगा और क्या जनता जिसको लाया जा रहा है वो वोट में।
जी मधुकर। हम्म। हम्म। बिल्कुल मधुकर, देखिए जनता पर प्रभाव पड़ेगा, वोटिंग के दिन वोट और नतीजों के दिन कितना प्रभाव पड़ेगा देखना महत्वपूर्ण होगा। फिलहाल आज रांची से क्या कुछ कहा जाता है ये भी देखना महत्वपूर्ण होगा। इस पर आप नजर बनाए रखिए। जानकारियों के लिए आपका बहुत शुक्रिया मधुकर।